अलोव फ्रेंड्स आप देख रहे हैं मेरे चानल हैपी टू हेल्प यू आज मैं फिर से एक नया वीडियो लेके आया हूं थर्मिनल तो आप देखी चुके इस तरह से के अप्लिकेशन बनेगा आप चेक कर सकते हैं आपे मैंने एक बड़ प्ले करकर दिखा देता हूं आपक रही तो फिर मैंने सोचा एक इंप्लाई डेटाबेस बना दू मैं पहले पहले भी बहुत सारा वीडियो में बना चुका हूं इंप्लाई डेटाबेस को पर मेरा वीडियो देख सकते हैं यहां पर एक एक एंप्लाई मैनेजमेंट सिस्टम यूजिंग एक्सेल आप एसमिस करने वाला है बहुत कुछ आप वीडियो आप देख सकते हैं आप वीडियो सेक्शन में जाया कि मेरा बहुत सारा वीडियो आप देख सकते प्लीज एक बच्छे कर लिए अगर अच्छा लगे तो प्लीज सब्सक्राइब कर लिजेगा तो चलिए टॉपिक में चलता हूं तो आज का जो टॉपिक है Employee Management System का तो कैसे काम करता है मैं आपको दिखा देता हूँ ठीक है तो फेले इसको हम स्टॉप करके मैं फिर से एक बार प्ले करके दिखा देता हूँ ओके तो चलिए सूर करता हूँ इस तरह के Employee Details Management System का एक फॉर्म मिलेगा आपको ठीक है आपको क्या करने पड़ेगा यहाँ आभी तो कोई डेटा नहीं है पहले एक बार में में क्लिक करके देख लेता हूँ क्या डेटा है कि नहीं है ठीक है आप मैंने यहाँ नाम दिया हूँ अगर आपको चाहिए तो मैं कर सकता हूँ कुछ भी नाम डाल सकता हूँ ओके तो चलिए मैं पहले नेम से स्टार्ट करता हूँ में से स्टार्ट करता हूँ में में क्लिक करने के बाद यहाँ पर दिखा रहे है टोटल इंपलाई अभी मेरे पास कोई इंपलाई नहीं है कोई में इंपलाई नहीं है कोई employee नहीं है तो एड़ करता हूं एक रेंडम ली इंपलोई आईडे देता हूं ओके नाम देता हूं फिलाल मेरे नाम देता हूं कि उसके बाद टीम लीड देता हूं कोई भी देता हूं कि एक मेट कि उसके बाद प्रोसेर्स दे देता हूं कुछ भी एक दे देता हूं लेजिए ऐसे कोई रैंडाबली दे दिया मेल कि उसके बाद बस सर्विस नो उसके बाद स्टाटास एक्टिव एक Creator एक्टिवेट अभी तक मैं यहाँ पर दण कर दायाँ देखों बाद मिनद दा सब्सक्राज नो है तो पहले आप्डेट करना की दिखाता हूं पहले इसको को हम कट कर देता हूं यहां पर डेटा आ गया और डेटा ले ले लेता हूं ठीक है टीम देजिता हूं उक्ये उसके बाद प्रोसेश देदेता हूं कोई और प्रोसेश देदा हूं और इसके बाद बस सर्फिस इसको येस कर देता हूं और तो इसको हम सब्मिट कर देता हूं देख लीजे यहां पर दो डेटा मेरे पास आ गया है एक शत्तूजे चाट जी और नीटी रोई का दो डेटा मेरे पास आ गया एक बस सर्फिस लेता है एक बस सर्फिस नहीं लेता है मैं इसको कार्ट देता हूं अभी तक हैं पे कोई अप्धिस नहीं हुआ आपका ठीक है यहाँ पर employee database यहाँ पर देख लीजिए जब भी आप open करेंगे ना तो directly यहाँ पर दिखाएगा दो employee और one male employee one female employee और one transport लेता है ठीक है आप यहाँ पर shortcut मैंने create कर दिया हूँ मैंने यहाँ पर add यह भी direct में add में जा सकते इस तरह से add में जा सकते और इसको काटके आप show data भी कर सकते show data करेंगी तो यहाँ पर main page में आ जाएगा आप में कर दीजीगा देहिए यहाँ पर two employee आ गिया one main one male और one female और एक transport लेता है तो इसको चलिए मैं upgrade करता हूं तो देखिए यहाँ पर मैं यहां से सूर करता हूं यहाँ पर add new में है वहाँ पर मैंने क्या करिया जो बस service जो लेता है उसको अभी फिलाल से वह नहीं ले रहे हैं तो भी है डबल क्लिक किये इस data में डबल क्लिक किये यहाँ पर देखिए यहाँ पर 9 हो गया अभी उसको बैक कर यह data में देखिए टोटाल टांसपोर्ट 0 हो गया टोटाल इंप्लाई दो है दो दो करके एक एक करके है मगठ ट्रांसपोर्ट 0 हो गया अपके उसके बाद यहाँ पे और खुछ कर सकते मान लिजे जो इसका process मान लिजए प्रोसेस में कर लिजे कुछ और प्रोसेस कर दिये ठिक है कुछ और यहां पे दिखे लिए आ एडि वीजी कर दिया प्रोसेस उसके बाद मैंने इसको अपडेट कर दिया उसके डिखे यहां पर इसका क्या हो गया सो डेटा में चली जाए उसके बाद एड लिस्ट में देखिए यहां पर चेंज हो गया प्रोसेस एबी सी हो गया अभी फिला लिए चीज नोटिस करिए यहां पर जब भी हमने एड़ किये ना यहां पर सब्मीट बटन आ रहा है ठीक है मगर अभी आप सब्मीट कर सकते कोई कोई एंप्टाइटा आप लिख सकते माली जब भी यहां पर डबल क्लिक करेंगे ना सब्सक्राइब ध्यान करिए यहां पर अपडेट लिखा जाएगा डबल क्लिक किया देखिए चेंज होके अपडेट हो गया तो अभी यहां पर वह संब्मीट का बटन गया सिरफ यहां ऑप्टास कर आप से करिए यहां से कर सकते अगर कोई भी डेटा कोई थरड़बकोट Nu अभी नहीं कर सकते हैं तिरिब यहां पाप सकते हैं भी फिलाल लाभी यहां पेड़ा में आप घूट्स सकते हैं जब आप यहां पर क्रॉस कर देंगे इसको Kingdom देता जब यहां भी डेटा में घुझ सकते हैं माल लीजे किसी को और देंगे ना सिर्फ उसको अगर फाइल देंगे तो उसका सॉफ्ट कॉपी मतलब एक कॉपी आएगा उस कॉपी में सिर्फ ऐसे एड़र सो फॉर्म ऐसे आजाएगा ठीक है यहां पर कुछ चेंड में सिर्फ मैं आपको दे दूँगा ठीक है और कुछ भी इसका रिलेटेट कोई प्राब्लम है तो आप मुझे बताइए मैं कमेंड में जरूर रिप्लाइद दूँगा और थाइंक्यू इतना देर तेक वीडियो देखने के लिए प्लीज सब्स अच्छा लेगे तो प्लीज सब्सक् और के लिए यव कर अभाई बताइए क करे दो लाहँ क Partang कर दोटने टना तेक झाल पिक भी एतना दोटने कर दूसस्वा।